दोस्तों, आज इस video में मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप transformer के बारे में बताऊंगा। 11 के भी, 33 के भी, चाहे कोई भी transformer रहे, आप आराम से प्राइमरी साइड का और सेकेंडरी साइड का एम्पियर किस तरह निकालना है, transformer का जो नेम प्लेट है, नेम प्लेट के साथ आप मैचिंग करके निकालना है, तभी क्या होगा, जो आपका एक्सपीरियंस बनेगा एकदम परफेक्ट एक्सपीरियंस भी बनेगा। कोई भी इलेक्ट्रिकल का इंटरव्यू दीजिएगा तो आप आराम से आगे वाला आदमी को समझा सकते हैं। तो किस तरह से आज इस video में मैं आप लोगों को बताऊंगा। नमस्कार दोस्तों, practical experience technician Tapan YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। आज कुछ नया सीखते हैं दोस्तों। जिस टाइप से मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप समझाता हूं, अगर video को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, आपके अंदर में कुछ भी डाउट बना हुआ नहीं रहेगा। अगर आप नहीं देखते हैं तो लाइफ टाइम आपके अंदर में डाउट बना रहेगा। तो पहले दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, <clears throat> कोई भी transformer का जब आप प्राइमरी साइड का या सेकेंडरी साइड का एम्पियर निकालिएगा तो इसको क्या करना पड़ेगा, पहले आपका पावर निकालना पड़ेगा, मतलब कितना kva का transformer है। दोस्तों तो हम लोग क्या निकालेंगे, पहले हम एक छोटा सा लिख देते हैं, यहाँ पे पावर है, ठीक है। तो हम लोग पावर निकाल ले हैं। इसके लिए हम क्या करेंगे, kva, ठीक है, इनटू क्या करेंगे, पावर फैक्टर दे देंगे, ठीक है। तो ये हमारा एक हो गया फार्मूला। और यहाँ पे हम एकदम साफ साफ लिख देंगे किलोवाट, मतलब किलोवाट मतलब हमारा पावर होता है। मैं ऑलरेडी इससे पहले भी जो video बनाया हूँ आप लोगों को ऑलरेडी समझाया हूँ, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फार्मूला। अभी इसको कैलकुलेशन करेंगे कि हमारा कितना kva to power factor कितना होगा। तो इसके लिए क्या करेंगे, ये जो हमारा K लिखा हुआ है, K के लिए हम लोग क्या करेंगे, 1000 ले लेते हैं, ठीक है। आराम से यहाँ पर 1000 ले लेंगे, ठीक है। इसके बाद इसको इंटू करेंगे। अभी जो पावर फैक्टर है, तो पावर फैक्टर हर प्लांट के लिए अलग-अलग होता है। इसमें से देखिएगा जो आपका रहेगा, ठीक है, आप उसी को देख के कैलकुलेशन कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों के अंदर में कुछ डाउट रखता भी नहीं हूँ, ठीक है। सारा डाउट आप लोगों को क्लियर कर देता हूँ। इसमें आपके प्लांट के अंदर में जो भी पावर फैक्टर है उसी को देख आपको कैलकुलेशन करना है। तो मैं इस जगह में सबसे कम वाला ले लेता हूँ। हर प्लांट में तो 0.99, 0.98 रहता ही है। कम वाला दे के कैलकुलेशन करके समझाएंगे तो आपको कुछ भी डाउट नहीं रहेगा। तो यहाँ पे 0.95 लिख देंगे, ठीक है। और यहाँ पे किलोवाट इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा, 950, ठीक है, किलोवाट हो जाएगा। तो यहाँ नीचे में हम साफ लिख देंगे कितना हो गया, 950 किलोवाट, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों स्टेप बाय स्टेप आपको कैलकुलेशन करना है। अभी दोस्तों जैसे हमारा ये किलोवाट निकल गया है, ठीक है, अब कोई टेंशन नहीं है। अभी जो प्राइमरी साइड में और सेकेंडरी साइड का एम्पियर निकालेंगे, इसके लिए हम क्या करेंगे, फिर इसको किलोवाट को वाट में कन्वर्ट करेंगे। इसके लिए बहुत ही सिंपल तरीका से क्या करेंगे, हमारा तो 950 है ही है, इसके साथ कुछ भी नहीं करेंगे, 1000 दे देंगे, ठीक है। 1000 दे के कैलकुलेशन कीजिएगा तो आपका क्या होगा, वाट निकलेगा। ये हो जाएगा, इसके बाद आपका चार गो जीरो, तो ये हो गया हमारा वाट। तो जब आपका वाट निकल गया, अब आपका एम्पियर निकालने में कुछ भी दिक्कत नहीं होगा, full load ampere automatically आपका निकलेगा। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, एगो आपको फार्मूला में डालना पड़ेगा, power equal to root three into V into I into cos phi, ठीक है। इसी टाइप से आपको कैलकुलेशन करना है, जिस तरह मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो इस जगह में हमारा पावर कितना है, पावर है नाइन फाइव, उसके बाद आपका चार गो जीरो, ठीक है। और रूट थ्री का मान है हमारा कितना ना है, one point seven three two, क्योंकि थ्री फेज में हम लोग ज़्यादातर रूट थ्री ये यूज करते हैं। वोल्टेज हमारा कितना है, अभी देखिए वोल्टेज का जहाँ तक बात है, अगर आपके पास इलेवन के बी है तो इलेवन के बी दे के कीजिएगा, अगर थर्टी थ्री है तो थर्टी थ्री दे के ही कीजिएगा। मतलब ग्यारह हज़ार है तो ग्यारह हज़ार दे के आपको करना है, तैंतीस हज़ार है तो तैंतीस हज़ार दे के आपको कैलकुलेशन करना है। तो मैं इस जगह में ग्यारह हज़ार बैठा देता हूँ, ठीक है। जिस तरह दोस्तों मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को बता रहा हूँ, एकदम सेम टू सेम इसी तरह करके कैलकुलेशन करके जो transformer का नेम प्लेट है उसके साथ आपको मैचिंग करके देखना है क्या हमारा एक्यूरेट निकल रहा है या नहीं निकल रहा है। देखिएगा कभी कल क्या होता है, दो चार एम्पियर इधर उधर रहता है। कोई कोई transformer में देखिएगा लिखा हुआ रहता है plus minus ten percent, plus minus five percent, इस टाइप से भी देखिएगा कुछ कुछ वीडियो में मैं आप लोगों को ऑलरेडी समझाया हूँ। अभी इसमें हम क्या करेंगे, पावर फैक्टर डालेंगे। तो पहले दोस्तों मैं आप लोगों को नाइन फाइव दे के इस जगह में समझाया हूँ, ठीक है, आराम से। इसके बाद अभी हम ज़्यादा पावर फैक्टर दे के समझाएंगे, तब क्या होगा, दो को पावर फैक्टर दे के कैलकुलेशन करेंगे तो आप लोगों के अंदर में दोनों पावर फैक्टर का कैलकुलेशन का जो एक्सपीरियंस है अलग टाइप से बनेगा। अगर नाइन फाइव नाइन फाइव दे के करेंगे तो आप लोगों को लगेगा कुछ अलग होना चाहिए था। ऐसा भी हम जब काम करते थे तो हमको भी ऐसा महसूस होता था कि एक ही चीज़ बार बार अगर कोई कर रहा है तो अच्छा नहीं लगेगा। अगर एक ही वीडियो हम डेली डेली एक ही जैसा बनाएंगे तो आप लोगों को भी देखने में अच्छा नहीं लगेगा। इसीलिए देखिएगा मैं कैलकुलेशन के बारे में भी बताता हूँ, क्रेन के बारे में भी बताता हूँ, डीसी मोटर, एसी मोटर, हर चीज़ के बारे में स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोगों को समझाता हूँ।
मेरे पास जो भी एक्सपीरियंस है सारा एक्सपीरियंस मैं आप लोगों को ऑलरेडी बताया हूँ कि सारा एक्सपीरियंस मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। जितना हो सके मैं आप लोगों का हेल्प भी करूंगा। किस लिए दोस्तों, कोई भी कंपनी में जब आप ड्यूटी कीजिएगा ना, मैं इतना ही चाहता हूँ कि कोई भी आदमी आपसे पूछे कि ये सब आप किसके पास से सीखे हैं, तो डायरेक्ट आप मेरा नाम बता सकते हैं कि सर ये यूट्यूब चैनल एक है जो हम लोगों को समझाता है। उसी से हमको दिल को क्या होगा, बहुत खुशी मिलेगा और बहुत खुशी मिलता भी है। यही सब हम मैं मेंटेन करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हम 0.99 पावर फैक्टर डाल दिए हैं, ठीक है। तो इसको जब आप कैलकुलेशन कीजिएगा तब हमारा कितना एम्पियर आएगा। दोस्तों कैलकुलेशन मैं कर लिया हूँ, इसके बाद आप लोगों को देखिए इस जगह में मैं लिख भी दिया हूँ। तो दोस्तों हम लोग इस फार्मूला से क्या निकाल रहे हैं, आई निकाल रहे हैं। आई मतलब हम लोग एम्पियर निकाल रहे हैं। कौन सा साइड का निकाल रहे हैं, हम लोग प्राइमरी साइड का निकाल रहे हैं, क्योंकि प्राइमरी साइड में ही हम लोग ग्यारह हज़ार या तैंतीस हज़ार वोल्टेज देते हैं, ठीक है। तो इस जगह में आपका कितना एम्पियर हो जाएगा, हो जाएगा पचास एम्पियर। और इसके बाद जो है पॉइंट कुछ ना कुछ जरूर रहेगा। तो पॉइंट क्या होगा, आपका transformer का नेम प्लेट के साथ मैच हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। ये कोई ज़रूरी नहीं कि मैच होगा ही होगा। पॉइंट मैच नहीं भी होगा फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, मोटा मोटी एक एम्पियर आपका यहाँ पे निकल जाएगा, ठीक है। ये हमारा कौन सा साइड का एम्पियर हो गया, ये transformer का हमारा प्राइमरी साइड का एम्पियर हो गया पचास पॉइंट थ्री सिक्स, ठीक है। और कोई भी transformer में आप इसी तरह सेम टू सेम कैलकुलेशन कीजिएगा, देखिएगा आपके अंदर भी कुछ डाउट नहीं रहेगा। जैसे दोस्तों अभी मैं आप लोगों को सेकेंडरी साइड का कैलकुलेशन करके बताऊंगा। जैसे यहाँ पर हम कितना किलोवाट का transformer था हमारा 950, ठीक है। तो 950 किलोवाट का transformer का कैलकुलेशन करके मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता रहा हूँ। अभी सेकेंडरी साइड का एम्पियर किस तरह निकालेंगे वो भी आपको जानना जरूरी है। दोस्तों प्राइमरी साइड का एम्पियर कैलकुलेशन करके ऑलरेडी मैं बता दिया हूँ 950 किलोवाट वाला transformer का। अभी सेकेंडरी साइड का भी एम्पियर आपको कैलकुलेशन करके निकालना है। इसके लिए दोस्तों जो मैं आपको फार्मूला बताया था इसको एक बार लिख देता हूँ, ठीक है। तब क्या होगा, आपके अंदर में कुछ डाउट नहीं रहेगा। डाउट कभी भी अंदर में रखना भी नहीं चाहिए। जो भी डाउट रहेगा इस वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अभी जो मैं आप लोगों को 950 किलोवाट पावर बताया हूँ, ठीक है, तो चाहे प्राइमरी साइड रहे या आपका सेकेंडरी साइड रहे, जो हमारा फार्मूला है फार्मूला आपका सेम टू सेम रहेगा, फार्मूला में आपका चेंज नहीं होगा, ठीक है। अभी क्या करेंगे, जो हम वाट में कन्वर्ट किए थे तो हम यहाँ पे I equal to क्या करेंगे, वाट वाला डाल देंगे, ठीक है। तो हमारा वाट हो गया।
इसके बाद दोस्तों जो हमारा रूट थ्री का मान था वो भी सेम टू सेम लिखेंगे। और इसके बाद जो हमारा वोल्टेज है, अभी वोल्टेज में चेंज होगा। क्या चेंज होगा, चाहे एक्सुलरी transformer रहे या आपका फर्नेस transformer रहे, ठीक है। तो आपको देखना है सेकेंडरी साइड में हमारा वोल्टेज कितना है, 575 वोल्ट एसी है या 440 वोल्ट एसी है, ठीक है। ये सब आपको एकदम नेम प्लेट में जो लिखा हुआ रहता है उसको देख के ही आपको कैलकुलेशन करना है, तब क्या होगा, नेम प्लेट के साथ आपका मैच होगा ही होगा। और कभी-कभी देखिएगा नेम प्लेट में आपका एक चीज़ लिखा हुआ रहता है plus minus ten percent, plus minus five percent, ये भी एकदम आराम से पढ़ लीजिएगा, तब कुछ डाउट नहीं रहेगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो हमारा वोल्टेज है वोल्टेज डाल देंगे, ठीक है। इसके बाद हमारा आ जाता है दोस्तों पावर फैक्टर। तो पावर फैक्टर में आप लोगों को ऑलरेडी दो को बताया हूँ, 0.95 और 0.99। तो इस जगह पे भी और ज़्यादा इधर उधर नहीं करेंगे, 0.99 लिख देंगे, नहीं तो क्या होगा और ज़्यादा समझाएंगे तो वीडियो काफ़ी और बड़ा लंबा हो जाएगा। तो इसको आप जब कैलकुलेशन कीजिएगा तब आप देखिएगा 95000 इसके दोस्तों कैलकुलेशन जब कीजिएगा तो देखिएगा यही आएगा 754.4595, ठीक है, ये हमारा आ गया। इसके बाद जब इससे आप इसको डिवाइड कीजिएगा तब आपका आ जाएगा कितना, बारह सौ उनसठ एम्पियर, ठीक है। ये हमारा कौन सा एम्पियर होगा, ये हमारा सेकेंडरी साइड का एम्पियर होगा, एस ई सी, ठीक है। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।